नमस्कार मैं अहो दिव्या बिहारी नियूज में आपका स्वागत है आज है आठ माई दिन बुद्वार खबरों के उबरने से पहले एक नजर सुर्खियों पर तीसरी चरन के दहट बिहार के पांच सीटों पर इतना फीजदी हुआ मतदान अब इस विद्याले के सभी गत्विद्यों पर सक्षा विभाग ऐसे रखेगा नजर कोट में वखिरों के सुवधा को लेकर अब गर्मी की छुट्टी के बाद होगी सुनवाई प्रदेश में प्रधाना ध्यापक समेट अन्ने 504 पदा धिकारियों का रोका गया वेतन अब चलिए भरते हैं अब तकी 25 बरी खबरक्यों और विस्तार से उत्तर प्रदेश में टीचिंग और नॉन टीचिंग के पदों पर निकली भरती टीचिंग और नॉन टीचिंग के पदों पर उत्तर प्रदेश के UPS State Institute of Follensics Science लगनों में भरती निकाली गई है ये भरती असिस्टेंट प्रोफिसर, प्रोफिसर, असोसियेट प्रोफिसर, साइन्टिफिक ओफिसर और असिस्टेंट लाइब्रेरियन के पदों पनिकाली गई हैं एक चोग मिद्वारिस के आधिकारिक पैपसाइट upsifs.org पर जाकर आविदन कर सकते हैं आविदन पत्र ऑनलाइन भरे जाएंगे और उसकी हाट कॉपी आफ्लाइन तरीके से सहाइक रजिस्टार उत्तर पदेश राजय फॉरंसक विज्ञान संस्थान पीपर संड सरोजनी नगर लखनो उत्तर पदेश भारत पिन कोड 226008 पर भेजने होंगे भरती से संबंदित चटिक और अधिक जानकारी के लिए आप इसके अधिकारिक पैपसेट और अधिसूचना को देख सकते हैं तीसरी चरण के तहट बिहार के 5 सीटों पर हुआ इतना फीजदी मतदान बिहार में बीते दिन तीसरी चरण का मतदान 5 लोकसवा सीटों पर समाप्त हो गया है ये मतदान जंजारपुर, सुपॉल, अररिया, मधिपूर और खगरिया लोकसवा छेतर में देखने को मिला मतदान प्रक्रिया सुबह 7 बजे से सुरू हो गई थी और साम के 6 बजे तक चली हाला कि सब्वेदन सील जगों पर मतदान साम के 4 बजे तक ही रहा इन सभी 5 सीटों पर उमदवारों की किसमत EVM में कैद हो जोकी है बिहार के इन 5 सीटों पर मददान 6 बजे तक 60 फीजी के करीब में देखने को मिला है अब विस्विद्याले के सभी कत्विधियों पर सिक्षा विभाग ऐसे रखेगा नजर अब समर्थ पोर्टल के जरिये सक्षा विभाग राजे के विस्विद्याले में सैक्षिनिक प्रसास्तिक और अकैडमिक अत्य विधियों पर नजर रखने वाला है इस पोर्टल पर विस्विद्याले से जुरी तमाम सूचनाय अप्लोड की जाएंगी साथ ही परिक्षाओं के आक्रे भी पोर्टल के जरिये सुरक्षित रहेंगे सक्षा मंत्राले से विभाग ने इसके लिए MOU किया है सक्षा विभाग के तरब से जो जानकारी सामनी आई है उसके मताबिक अलग-अलग आउट्सोर्जिंग एजेंसी की सेवा लेकर राजी के विस्विद्याले परिक्षाओं के आक्रे तयार करते हैं और इन आक्रों को सुरक्षित रखते हैं इस पूरी प्रेक्रिया में विस्विद्यालें को ज़्यादा पैसा खर्च करना पड़ता है साथी एजिंसी पर पूरी विस्वस्नेता भी नहीं रहती है कई बार तो एजिंसी के बीच में ही काम को छोड़ कर चले जाने से काम लटक जाता है इन्ही परिसार्णियों को देखते वे सक्षा विभाग द्वारा समर्थ पोर्टर लॉंच किया गया है ताकि विस्विद्यालों से जुरे तमाम सूचना यहां उपलत करवाई जा सकें बिहारी बात्रिय स्पेसल में आज हम बात करेंगे रमेश चंद्र जहा के बारे में रमेश चंद्र जहा एक भारती स्वाधीनता संग्राम में सक्रिये क्रामतिकारी थे इनका जन्म आज के दिन यानी 8 मई वर्स 1928 में बिहार के मोतिहारी में हुआ था इन्होंने साहित्य चेत्र में भी अपनी उलेखनी भूमिका निभाई थी ये हिंदी और मैथनी के कवी उपान्यासकार और पत्रकार भी थे इनके कविताओं, कहानियों और गजलों में देश भक्ती के साथ साथ मानब मूल्यों और जीवन के संघर्सों के अभिवक्ती की जहलग भी देखने को मलती थी इनकी देश भक्ती को देखते वे इन्हें तामर पत्र से सम्मानित क्या गया था साथ अप्रेल वर्स 1994 में इन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया कोट में वकीलों की सुवधा को लेकर अब गर्मी की छुटी के बाद होगी सुनवाई राजे के अदालतों में वकीलों के बैठने और कारेक करने की वेवस्ता और अनियादी सुवधाओं के अभाव के मामले में पत्ना हाई कोट गर्मी की छुटियों के बाद ही अब सुनवाई करेगा बता दे किस मामले पर चीफ जस्टिस केवी चंदरन की खंड़पीट वरिया धिवक्ता रामा कांत सर्मा के जनहित पर याचिका पर सुनवाई करने वाले हैं इसते पहले राज सरकार को अगली सुनवाई में प्रगते रिपोर्ट देने का नर्देश अदालत द्वारा दिया गया था मामले को लेकर राज सरकार की तरफ से महाधिवक्ता पीके साही ने अदालत को बताया है कि 13 अस्थानों के लिए वकीलों के लिए भवन निर्मान और भुनियादी सुवधाओं के लिए टेंडर जारी कर दिया गया है बागी अन्य जलों में भी कारवाई चल रही है राजगीर की पहारियों पर प्राकरतिक रूप से उगने वाले जरी बोटियों का होगा व्यवसाई करन राजगीर की उत्तर पूरब दक्षिन और पस्तिम में फैली 65 किलोमेटर लंबी पंच पहारियों पर प्राकरतिक रूप से उगने वाले हजारों जरी बोटियों का व्यवसाई करन किया जाएगा दरसल बन में भाग आयूस मंत्राले की मदद से औस दिये महत्ता वाले पौधों का सनरचन करेगा उसके बाद इन पहारियों पर उगने वाली जरी बोटियों की प्रोसेसिंग और पैकेजिंग करके आयूरवेदिक दवा के रूप में इसे बेचा जाएगा इसे यहां के अस्थानी लोगों को भी रोजगार मिलेगा मिली जानकारी के मताबिक इसके लिए अस्थानी लोगों को फ्रस्रेक्शन दिया जाएगा प्रदेश में प्रधाना ध्यापक समेत अन्ने 504 प्रधादिकारियों का रोका गया वेदन सरकारे स्कूल में मध्यान भोजन को लेकर पूरी जानकारी प्रधाना ध्यापकों को देनी होती है लेकिन प्रदेश में मध्यान भोजन को लेकर जानकारी नहीं देने पर 504 पदाधिकारियों पर कारवाई हुई है ये कारवाई प्रदेश में 328 प्रधाना ध्यापक 146 प्रखंड साधन सेवी और 30 दिला कारेकरन प्रबंधकों पर की गई है कारवाई के तहट इन सभी पदादी कारियों के वेतन रोक दिये गए हैं क्योंकि इन होने मध्यान भोजन की जानकारी उपलब्ध नहीं करवाई थी बतादे किस बात का पता मध्यान भोजन योजना निदेसाले की समेक्षा में सामने आई थी जिसके बाद निदेसाला के प्रभारी उप्म निदेसक बालेसवर प्रसाद यादब ने इन सभी के वेतन लोकने के आदेश दिये थे पंजाब नेसनल बैंक के ग्रहांकों हो जाए साबधा नहीं तो बंद हो जाएगा अकाउंट अगर आप में से कोई भी ऐसे है जिनका खाता पंजाब नेसनल बैंक में है तो ये खबर आपके लिए जरूरी है दरसल जिन भी PNB बैंक ग्रहांकों के अकाउंट से तीन साल से कोई ट्रांजेक्शन नहीं हुआ है और उनके अकाउंट में कोई पैसे भी नहीं है तो उनको लेकर बैंक ने अलर्ट जारी किया है बैंक द्वारा कहा गया है कि जिन्होंने भी PNB अकाउंट में तीन साल से लिंदे नहीं किया है उनके खाते को एक महीने के अंदर बंद कर दिया जाएगा एक नोटिफिकेशन के जरिये PNB ने बताया है कि ऐसे समी खातों की कैलकुलेशन 30 अपरेल 2024 के आधार पर की जाएगी बिहार परिटन में आज हम बात करेंगे राम चंदर साही संग्राले के बारे में यह संग्राले बिहार के मुसपरपुर में स्थित है जिसे कला सांस्कृति और युवा विभाग के अंतरगत रखा गया है यहाँ पर आपको वैसाली और मुगलकाल के तहास से जुरे कई सस्त्र और दस्ता वेज देखने को मल जाएंगे इन सब के अलावे यहाँ पर कुछ धार में कमूर्तियां भी देखने को मल जाएंगे संग्राले में जाने के लिए आप से किसी प्रकार के कोई सुल्क नहीं लिया जाएंगे यहाँ पर हाथी के दाथ से मने सत्रंज के प्यादे भी मौजूद है जो परेटकों के बीच आकरसन का गेंदर बने रहते हैं यदे आप कहीं घूमने की योजना बना रहे हैं तो यहाँ आ सकते हैं गर्मी को देखते वे रेल्वे ने स्पेसल ट्रेन के फेरे में किया वस्तार भारतिय डेलवे ने पूर्व में चल रही इस्पेसल टेनों के फेरे को बढ़ाया है बता दे कि ये फैसला गर्मी की भीर को देखते वे लिया गया है डेलवे ने टेनों के इस सेड्यूल को भी जारी कर दिया है इसके तहत गया और आनन्द विहार के मध्य चलाई जा रही इस्पेसल अब दससे एवन 12 मई को भी गया से 6 बजे चलेगी और सासराम डेडियू परियागराज कानपूर के रास्ते अगले दिन 9 बचकर 15 मिनेट पर आनन्द विहार पहुँचेगी ट्रेन नमबर सुने तीन छे चार सुने आनंद विहार गया सूपर फास्ट स्पेसल अब 9-11-13 माई को भी आनंद विहार से 12 बज़े चलेगी और कानपूर परियागराज डिडियू सासराम के रास्ते अगले दिन 5 बज़े गया पहुचेगी ट्रेन नमबर सुने तीन 6-5 तीन गया आनंद विहार सूपर फास्ट स्पेसल अब 9-11-13 माई 24 को भी गया से 6 बज़े चलेगी और सासराम डिडियू परियागराज कानपूर की रास्ते अगले दिन 9 बज़ कर 15 मिनिट पर आनंद विहार पहुचेगी एक साथ 244 सक्षकों पर सक्षा विभाग ने क्यों की कारवाई एक बार फिर से सक्षा विभाग ने लापरवा सरकारी स्कूल के सक्षकों पर बरी कारवाई की है दर असल प्रदेश में गोपाल गंज के करीब 240 सक्षकों का एक दिन का वेटन काटा गया है आपको बता दे क कि ये सभी सेक्षां का स्कूल में इरेक्शन के दोरान गायब थे जिस वज़ा से ये कारवाई की गई है । बदादे की शिक्षा विभाग के निर्देश पर पदादिकारी हर दिन स्कूल की जांच कर रहे रही है इस दोरान उपस्तित नहीं रहने वाले सिक्षकों पर कारवाय की जा रही है जिस वजह से सिक्षकों का समय पर स्कूल आना जरूरी हो गया है भागलपुर में डॉल्फिन को बचाने के लिए कि अनूठी पहल भागलपुर को डॉल्फिन अभ्यारन थेत्र के अंतरगत रखा गया है भागलपुर में आपको सुल्तान गन से लेकर बटेस्वर अस्थान तक डॉल्फिन नजर आएंगे बता दे कि विलुक्त हो रहे डॉ डॉल्फिन को बचाने के लिए सरकार द्वारा कई मुहीम चलाए गए हैं भागलपुर में कई बार डॉल्फिन को कुछ लोग हानी पहुंचाते देखे गया हैं कभी यहां पर नाव चलाया जाता है तो कभी अव्यद जाल बिचहाया जाता है जिससे डॉल्फिन को कु करके आवाज करने लगेगा आवाज करने से नाविक भी समझ जाएंगे कि यहां पर डॉल्फिन है और वे सचित हो जाएंगे ताकि उन्हें कोई नुकसान न पहुंचे प्रदेश की तापमान में होई गिरावट बिहार में मौसम में बदलाव के बाद तापमान में काफी गिरावट देखी गई है पहले से मौसम में ठंडक महसूस की जा रही है प्रदेश में आज भी अधिकतर जगों पर बारिस की संभावना जताई गई है मौसम विभाग के म अताबिक राजी के अधिकांस दिरों में एक या दो अस्थानों पर मेख गरजन या बजटपात की साथ तेज हवा 40-50 किलोमेटर प्रदी घंटे की रफटार से चलने की संभावना जताई गई है। कांत दास द्वारा दी गई है। दरसल उन्हों ने कहा है कि लेंदेन को अस्थाई रूप से हटा कर यानि केंद्रिये बैंक डिजिटल मुद्रा के जरी लेंदेन को ऐसा बनाया जा सकता है। इसका कोई रिकॉर्ड नहीं होगा। इससे ये कागरी मुद्रा के समकक्षा सकता है। आगे उन्होंने बताया कि केंद्रिये बैंक डिजिटल मुद्रा को अफलाईन धंक से भी हस्तांतरन के लाइक बनाने का काम किया जा रहा है। इसकी विसेषता बताते बेंगे उन्होंने कहा कि नगदे के एक प्रमुख विसेषता ये कि इसे काम करने के लिए मद्दे निसेद विभाग पटना की टीम को सराब तसकरी की मामले में एक बार फिर से बरी सफलता हाथ लगी है। इस दौरान पुलिस ने चालक और उक्चालक को गिरफतार किया है। अब्दुल बारी सिद्दे की, डॉक्टर उर्मिला ठाकुर बीजेपे से बिहार सरकार्वे मंत्री मंगल पांडी लाल मोहन कुप्ता और अनामिका सिंग जदियों से खाले जनवर और स्यद फैसल अली हमसे संतोष कुमार सुमन और भागपा माले से सस्री आदव ने सपत ले लालु यादव ने मुस्लिम आरक्चन वाले बयान पर दी सफाई अभी हाल में ही लालु प्रसाद यादव ने मुसलिमों को लेकर आरक्चन देने को लेकर बयान दिया था ये मोदी ने कहा था कि कॉंग्रेस चुप है लेकिन आज इसके एक सहयोगी दलने इंडी गटबंदन के इरादों की पुष्टी कर दी है। इस सीरीज में बिहार से संबंद रखने वाले बॉलिवुड अगिनेता सेखर सुमन भी नजर आए। इस सीरीज को लेकर उन्होंने कहा कि मैं हीरा मंडी के हिट होने का इंतजार कर रहा था ताकि लोग ये ना कहें कि मैं खाली था। मेरी नवाबियत हीरा मंडी तक सीमित है आपको बता दे के सीरीज के बाद सेखर सुमन बीजेपी में सामल हो गया है। उन्होंने नई दिली स्थित पार्टी मुख्याले में बीजेपी के प्रात्मिक सदस्ता ग्रहन की है। इस दोरान बीजेपी के कई बरे नेता भी मौझूद थे। राबरी देवी ने चुनाव में उत्री अपनी दोनों बेटियों को लेकर किया बड़ा दावा। राबरी देवी और लालु प्रसाद यादब की दो बेटियां रोहनी आचारे और मिस्ता भारती इस बार एक साथ चुनाव मैदान में उत्री है। जहां रोहनी आचारे सार पुत्र लोगसवा सीट पर रोहनी आचारे की भारी मतों के अंतर से जीत हो रही है। विरासर टैक्स लागू हो जाएगा तो आप लोगों की जमीन, गरीब, खिसान, वजदूर की संपती, कहने जेवर सब को हर अपने के लिए कॉंग्रेस और राज़त कानून बनाएगी। आगे चराग नेखा की विरासर टैक्स के नाम पर 55 प्रतिसत संपती जब की जाएगी और उसे हरप लिया जाएगा। कॉंग्रेस और राज़त गटबंदन लोगों को डराने के लिए जूटी बाते कर रही है। बाजों के लिए काफी अच्छी मानी जाती है ये पीच सपार्ट है जिससे बलेबाज अच्छी बलेबाजी से मैच में धमाका कर सकते हैं। कई कार्णों से दर्ज है भारत थेहास में आज की तारीक 8 माई वर्स 1929 में भारत की प्रसिद ठुमरी गाई का गिरिजा देवी का जन हुआ था। आज की दिन वर्स 1969 में प्रधान मंत्री जवाहला नहरू ने चीन को भारत के खिलाफ धमकी भरी योद जैसी तकरीरों से बाज आने को कहा था। आज की दिन वर्स 2000 में भारती मूल के 79 वर्सिये लॉड स्वा राजपाल ब्रेटन के 34 सबसे बड़े विस्विद्याले ब्रेटिस यूनिवरसिटी के कुलपती नियुक्त हुए थे। आज की दिन वर्स 1932 में सत्य ब्रत मुखर जी का जन हुआ था। ये पद्म भूसन से सम्मानेत एक राज नेतेंग्यों और लोक से भी थे। अक्षेत रितिया से पहले सोना चांदी का बरहा भाव। प्रती 10 ग्राम और चांदी ने 1500 प्रती किलो की भरत हासल कर लिए है। इस महीने से BSNL की शुरू होगी 4G सेवा। मेडिया में चलने खबरों के मताबिक साल अगस्त के महीने से स्वदेश प्रदोगी की पराधारी 4G सेवाय पब्लिक सेक्टर की टेलिकॉम कंपनी BSNL देश भर में शुरू करेगी। दरसल 4G नेटवर्क पर 40-45 मेगा बीट प्रती सेकेंड के अधिक्तम गतिक दर्ज करने का भारत संचान निकम लिम्टेड द्वारा दावा किया गया है। जाने क्या होंगे इसके फाइदे वर रही साइबर घटनाओं को देखते वे गूगल ने एक नया थ्रेट इंटेलिजेंस सल्यूशन लॉंच किया है। प्राप्त करने में मदद करने के लिए गूगल क्लाउड से गूगल थ्रेट इंटेलिजेंस लॉंच कर रहे हैं। हम प्रति दिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि BPSC बिहार पुलिस दरोगा समेत SSC जैसे ने प्रदोगी परिक्षाओं में काम आएंगे। सवार इतिहास, ब्यार स्पेसल, विज्ञान, करेंट अफिर्स और वो गोल से रहेंगे। पूछे के पांच सवालों में आपने कितना सहीं उतर दिया है या हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है। हाली में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स दोजा चौबस में कौन सीर्स पर रहा है। ऑप्षने है ब्राजील, ऑप्षन भी हेटली, ऑप्षन सी है नौर्वे, ऑप्षन दी है जर्मनी, इसका सहीं तर नौर्वे। हाली में किसने नो जंजट लाइफ इंस्वरंस फटाफर अभियान शुरू किया है ओप्षने है आधार फाइन्स बैंक, ऑप्षन B HDFC Life, ऑप्षन C है बंधन बैंक, ऑप्षन D है यस बैंक, इसका सहीं तर है HDFC Life. आप्सन नागेस कपूर आप्सन नागेस कपूर हाले में किस राजे में आठ रेल्वे स्टेशनों के नाम बदले गए हैं आप्सने है दली आप्सन भी गुज़रात आप्सन सी है उतर प्रदेश आप्सन दी है पिहार इसका सहीं उतर प्रदेश जाएं पूंझे के सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें मारे कॉमेंट सक्षण बॉक्स में लिख कर दिया थे दिन्हों हैं हमारे दोरा पूची ए सवालों का जवाब दिया इस स्वाली पूंप पहिर कुमार मनमोहन चौधरी मुहमत साकेर उसेन मधुकुमारी इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल क्यों आज का सवाल है आर अक्षन पर आपकी क्या राय है हमें कॉमेंट में लिक कर जरूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बने लाने के देखते रहें बिहारी न्यूज और साथ ही अगर आप यूटूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना अगर आप फेस्बूक से देख रहे हैं तो पेच को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद